हेलो भाई लोग, आप सबका स्वागत है हमारा इस चैनल में जिसका नाम है MAhmadStudyCircle। इस सेशन में जो है ना, आज हम बिहार बोर्ड के क्लास टेंथ का जो फर्स्ट चैप्टर है the pace for living, जीवन का रफ्तार, जीवन की गति, जो कि लिखा गया है RC Hutchinson के द्वारा, इसको पढ़ेंगे और इसका पूरा डीपली एक्सप्लेनेशन देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि RC Hutchinson आखिर थे कौन, तो इनकरा बारे में हम लोग जरा सा इंफॉर्मेशन लेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं इसके बारे में। कह रहा है कि RC Hutchinson a British novelist, क्या थे? तो एक ब्रिटिश उपन्यासकार थे, है ना। A British novelist exhibits an exceptional flair for touching the sensitive issues of the contemporary society with all its contradictions and paradoxes. तो ये क्या थे? RC Hutchinson एक ब्रिटिश उपन्यासकार थे जो कॉन्टेम्पोरेरी सोसाइटी मतलब समकालीन समाज के जो भी सेंसिटिव इश्यूज थे, है ना, उनको ये हाईलाइट करते थे, उनको ये प्रदर्शित करते थे अपने एक्सेप्शनल फ्लेयर, फ्लेयर में। मतलब इनका जो अंदाज था ना, वो सबसे जरा सा हटके था, है ना। और जो समाज के जो भी कॉन्ट्राडिक्शन थे, मतलब कंटेम्पोरेरी समाज के जो भी कॉन्ट्राडिक्शन थे, जो भी विरोधाभास थे, उनको सब ये वर्णन करते थे, है ना, अपने ज़बरदस्त अंदाज में। तो इसी ज़बरदस्त अंदाज में हम लोग भी इस चैप्टर को पढ़ते हैं। ठीक है, फिर आगे कह रहा है कि in the pace for living, मतलब जीवन की रफ्तार में, RC Hutchinson captures the agony of modern man. अब देखो यहाँ पे एग्नी का मतलब होता है दर्द, तकलीफ, पीड़ा, है ना। और मॉडर्न मैन मतलब इस दुनिया का आधुनिक आदमी। तो इस चैप्टर में RC Hutchinson एक आधुनिक आदमी के दुख, तकलीफ और पीड़ा को बतलाते हैं, उसका वर्णन करते हैं। ठीक है, he brings out how the fast movement of man, things and object hurts the normal rhythm and exerts undue pressure on men, women and children. वो इस चैप्टर में जो है ना, इस चैप्टर में बतलाते हैं कि जब देखो इंसानों की गति, वस्तुओं की गति, है ना, और सामानों की गति जो कि आजकल बहुत फास्ट हो गई है, बहुत तेज हो गई है ना। आजकल नहीं देखता है कि, अ, रहुला तुरंत यहाँ रहता है और फुदुक के वहाँ चला जाता है, क्योंकि मोटरसाइकिल अस्सी के स्पीड में दौड़ाता है ससुरा, है ना। तो यही बात है कि इंसान की गति आजकल, वस्तुओं की गति, चीज़ों की गति बहुत तेज हो गई है, जो कि क्या करता है, एक नॉर्मल रिदम को, एक नॉर्मल लय को आज ये डिस्टर्ब करता है। और क्या करता है, इंसानों पर, औरतों पर और बच्चों पर, मतलब ये अनड्यू प्रेशर, बिना मतलब का एक दबाव डालता है। इसी के बारे में जो है ना RC Hutchinson इस चैप्टर में बात करते हैं ना।
अब हम लोग देखेंगे कि इस चैप्टर में आरसी हचिनसन को क्या रफ्तार से भाई कोई प्रॉब्लम है, क्या इनको 80 का स्पीड में गाड़ी चलाना पसंद नहीं है का, यही चीज़ वह हम देखेंगे, ठीक है। तो चलो इसको हम श्लोक शुरू करते हैं, ठीक है। और ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना भाई बात, ठीक है। और चैनल पर नए होगा तो सब्सक्राइब जरूर कर देना है। कह रहा है कि I was a I saw a play in Dublin not long ago in which the chief character was an elderly corn merchant in a small Irish country town. RC Hutchinson कह रहे हैं कि ज़्यादा दिन नहीं हुआ, मैंने डबलिन में, जो कि आयरलैंड की राजधानी भी है, वहाँ पे एक छोटे से टाउन में क्या देखा, एक ड्रामा देखा, एक प्ले देखा, जिसका जो मेन कैरेक्टर था, जिसको हम लोग बोलते हैं कि निरहुआ है, रवि किशना है, पवनवा है, मतलब जो लीड हीरो है वो का था, एक अधेड़ कॉर्न मर्चेंट था, मतलब मकई का व्यापारी था, ठीक है। He was a man of many anxieties, मतलब उसको बहुत ज़्यादा परेशानी थी, बहुत ज़्यादा चिंता में वो मशगूल रहता था, एकदम नट्टी पर ले डूबा रहता था, है ना। कह रहा है कि his heart was dicky. देखो डिकी का मतलब होता है कमज़ोर होना, तो उसका जो दिल था ना बहुत कमज़ोर था, तनका तनका बात पे उसका दिल धुकुर धुकुर करने लगता था। His nephew was cheating him, उसका भतीजा भी उसको चीट करता था, उसको धोखा देता था। His wife had a fantastic notion of spending ten pound on a holiday, और उसकी जो वाइफ थी ना उसको अजीब अजीब तरह का शौक था, है ना, बड़ी मनमौजी थी, और हर एक हॉलीडे पे, हर एक फेस्टिवल पे वो क्या करती थी, एकदम दस पाउंड खर्चा कर देती थी। अभी एक पाउंड मान लो ना कि नब्बे पंचानवे रुपए के करीब में होता है, तो दस पाउंड समझ लो कि नौ सौ रुपया वो एक एक हॉलीडे में, मान लो कि संडे आया तुम्हारा हॉलीडे, नौ सौ रुपया खर्चा कर दिया, कहाँ से आएगा पैसा, है ना। All together the pace of life was getting too much for him. तो कह रहा है कुल मिलाकर जो ये जीवन का जो रफ्तार था ना वो उसके लिए कुछ ज़्यादा ही हो जा रहा था। वो बहुत परेशानी में रहता था, दिल वो कमज़ोर था, भतीजवो धोखा देता था, वाइफ पैसा उड़ाती थी, तो ये सारा चीज़ उसके लिए बहुत ज़्यादा हो जाता था, है ना। कह रहा है कि and in a moment of despair he uttered a great cry from the heart, और इसी उदासी की घड़ी में उसके दिल से बड़ी जोर से एक चीख निकलता है। अभी काहे निकलता है सुनो ये बतवा आगे। कह रहा है कि they tell me, they tell me there is an aeroplane now that goes at one thousand miles an hour, now that is too fast, now that's too fast. वो जो ड्रामा देख रहा था ना आरसी, आरसी हचिनसन, उसमें क्या होता है, उसमें जो कैरेक्टर है वो बोल रहा है कि एगो प्लेन है जो कि एक एक घंटा में एक हज़ार मील दौड़ जाता है, उड़ जाता है, ठीक है। अब तुम देख लो भाई, एक हज़ार मील को वन पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो सोलह सौ किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक ऐसा प्लेन है जो एक एक घंटा में सोलह सौ किलोमीटर उड़ जाता है। तो ये बात हुआ उसको बड़े फास्ट लग रहा है, एक तो पहले ही परेशान है और सुन के और ज़्यादा परेशान हो रहा है, इसीलिए उसके दिल से बड़ी ज़ोर से एक चीख निकलता है, ठीक है।
आगे कह रहा है कि for me that was most enchanting line in the play. Enchanting का मतलब मनमोहक, जो आपको बड़ा ही पसंद आ जाता है। कह रहा है कि यही लाइन कि एक प्लेन एक घंटा में सोलह सौ किलोमीटर या एक हज़ार माइल उड़ जाता है, ये सबसे अच्छा लगा, सबसे मनमोहक लगा मुझको उस ड्रामा में, उस प्ले में। The man's complaint was so gloriously irrelevant to his own situation. अब राइटर यहाँ पे कह रहे हैं कि मेरी जो स्थिति थी ना, इससे बिल्कुल अलग थी, क्योंकि मैं थोड़े से ही परेशानी की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी। बस उसको परेशानी क्या थी, उसको थोड़ा सा तकलीफ था, उसकी वाइफ पैसा खर्चा कर देती थी, है ना, और उसका भतीजा उसे धोखा देता था, ये सब तो उसके लिए ठीक था। लेकिन ये बात सुनकर वो और ज़्यादा परेशान हो गया कि एक हवाई जहाज़ इतना तेज़ कैसे उड़ सकता है ना। फिर कह रहा है कि एंड बिसाइड्स बीइंग कॉमिक, है ना, बीइंग कॉमिक का मतलब मजाकिया होना, मजाक करते रहना, तो ये बात उसको थोड़ा सा कॉमिक लगा, है ना, हंसी वाला लगा, मजाक भरा लगा। फिर कह रहा है it struck me as a perfect illustration of the way the Irish get at subtle truths by the most unlikely approaches, you saw what the old fool meant. कह रहा है कि ये बात जो है ना मुझे एक परफेक्ट इलस्ट्रेशन, एक परफेक्ट उदाहरण की तरह लगा कि कैसे आयरिश लोग, आयरलैंड में रहने वाले लोग, देखो आयरलैंड में रहने वाले लोगों को आयरिश कहा जाता है, इंडिया में रहने वाले लोगों को इंडियन कहा जाता है, पाकिस्तान में रहने वाले लोगों को पाकिस्तानी कहा जाता है ना। तो मुझे ये बात बिल्कुल आ, मतलब परफेक्ट लगा कि कैसे आयरलैंड में रहने वाले लोग छोटी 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 सच्चाइयों को ना, सबटल ट्रूथ्स को भी कैसे अनलाइकली अप्रोचेस बिल्कुल अजीब तरीके से ढूंढ लेते हैं, उसका पता लगा लेते हैं। फिर कह रहा है तुमने देखा कि वह बूढ़ा आदमी क्या कह रहा था कि एक हवाई जहाज इतना तेज हो सकता है, है ना। फिर आगे कह रहा है कि नाउ दैट आई हैव, कह रहा है कि not that I have any dislike of rapid movement myself. अब यहाँ पे आरसी हचिनसन कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि मुझे जो है ना रैपिड मूवमेंट से नफरत है, ऐसा नहीं है कि मुझे ये पसंद नहीं है कि कोई फुदुक के यहाँ रहे, कोई फुदुक के वहाँ चला जाए, मुझे इससे कोई मतलब बैर नहीं है। फिर कह रहा है कि I enjoying I enjoy going in a car at 90 miles an hour so long as I am driving and so long as it is not my car. अब देखो बड़ी चालू टाइप का आदमी है आरसी हचिनसन, कह रहा है कि मुझे भी पसंद है, मुझे भी पसंद है कि मैं एक कार में 90 माइल्स पर आवर की रफ्तार में यात्रा करूं, है ना, लेकिन शर्त क्या है कि मैं ही ड्राइव करूंगा उस कार को और वो कार भी मेरी नहीं होनी चाहिए। मतलब अगर कहीं जाके ठुक जाता है करवा तो मेरा नहीं न जाएगा भाई, किसी दूसरे का जाएगा, ठीक है। तो कार मेरा नहीं होना चाहिए और मैं ही ड्राइव करूंगा। तो इसका मतलब क्या है, आरसी हचिनसन को रफ्तार पसंद है, है ना।
फिर कह रहा है कि I adore the machines that hurl you about the Battersea. कह रहा है कि मुझे तो ये पसंद है कि वैसे मशीन्स जो कि आपको क्या करता है, मतलब चारों तरफ घुमा देता है, बेटरस्टी मतलब सी के चारों तरफ आपको घुमा देता है। फिर कह रहा है कि to dine in London and lunch in New York next day seems to me a most satisfactory experience. कह रहा है कि रात का भोजन लंदन में करना और दिन का जो भोजन है ना न्यूयॉर्क में करना, ये मुझे काफ़ी सुकून देता है, ये मुझे काफ़ी संतोषजनक एक्सपीरियंस लगता है, ठीक है। कह रहा है कि I admit it excludes all the real pleasures of travel, लेकिन हाँ मैं यह मानता हूँ कि यह क्या करता है, यह ट्रेवल के, यात्रा के सारे मज़े को बिगाड़ देता है। अब सपोज करो तुमको जो है ना भारत से अमेरिका जाना है और तुमको दस सेकंड में इंडिया से कोई अमेरिका में लाके पटक दे, तुमको क्या मज़ा आएगा जी, तुरंत ही यहाँ से वहाँ चला जाएगा, ठीक है। तो क्या हुआ, यात्रा का मज़ा मिला तुमको? बिल्कुल नहीं मिला, ठीक है। तो वही कह रहा है कि ये यात्रा का मज़ा को बिगाड़ देता है जो फास्ट मूवमेंट वाला चीज़ होता है। कह रहा है the sort of fun you get from a country bus in Somerset और Spain, it gives you a superficial sense of drama. It was a sort of excitement our ancestors had to do without. We might just as well accept it gratefully. अब ये कह रहा है कि जो मज़ा तुमको जो है ना समरसेट के बसों में बैठ कर आएगा जो कि स्पेन में चलता है, है ना। देखो यहाँ पे एक ट्रैक्टर आके भड़बड़ा रहा है, अभी ट्रैक्टरवा तुम लोगों को बड़ा डिस्टर्ब कर रहा होगा, लेकिन उस पर ध्यान नहीं देना है ना, वो तो भड़बड़ी भी करेगा। तो कह रहा है कि जो मज़ा तुमको बस में बैठकर मिलेगा, पूरा सिटी घूरेगा चारों तरफ, वो मज़ा तुमको प्लेन में बैठ के नहीं आएगा। ये बस तुमको एक सुपरफिशियल सेंस देगा ड्रामा का, है ना। कह रहा है कि ये कितना एक्साइटमेंट की बात है, it was a sort of excitement that कि हमारे जो एंसेस्टर थे, हमारे जो पूर्वज थे, उनको इन सब चीज़ों के, इन सब चीज़ों के, अ, इन, उनके पास ये सारी चीज़ें नहीं थी, उनको, अ, वे लोग सारे इन सारी चीज़ों के बिना ही रहते थे। अब सपोज करो कि मेरे हमारे दादाजी जो है ना, उनका बारात बैलगाड़ी पे गया था, हमारा जाएगा भाई बैलगाड़ी पे, हम जाएंगे बैलगाड़ी पे, हाँ नहीं जाएंगे। कह रहा है कि जो पूर्वज थे वे इन सारे चीज़ों के बिना ही रहते थे। And we might just as well accept it gratefully, और हम लोग इसको बड़े ही ग्रेटफुली, बड़े ही आराम से इसे एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। तो देखो अभी, अ, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, इसका पार्ट टू मैं जो है ना कल लेकर आऊँगा। तो वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बतलाना, कमेंट सेक्शन में जाके भर भर के कमेंट करना है और लाइक ज़रूर करना है और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। फिर मिलते हैं इसके पार्ट टू में, तब तक के लिए बाय बाय।